गुड मॉर्णिंग एवरिवन कैसे हो आप लोग आयोप की आप सब अच्छे ही होंगे तो दोस्तों आज हम लोग जा रहे हैं दो लोकेशन पर पहला लोकेशन ये है उसरी फॉल वो परता है गिरिटी में और दूसरा ये है खंडोली वो भी गिरिटी में परता है तो गाइस सबसे पहले हम लोग जा रहे हैं उसरी फॉल की तरफ हम कभी गई नहीं गुमने तो आज ये मेरा पहला हम जा रहे हैं जगह पर देखते हैं कैसा है क्या नहीं सारा चीज आज में इसी व्लॉग पर दिखाने वाले हैं तो दोस्तों आप लोग इस वीडियो में बने रहे हैं लास्टक आप लोग को हर एक चीज हम एक्सपोर्ट करके दिखाएंगे और उसरी फॉल में पहुंच्टे पहुंच्टे करीब हम लोग को लग गिया है एक घंटा ठीक है क्योंकि बीच में रुकना पड़ा थोड़ा नाश्टा पानी के लिए रुकना पड़ता है और लंबा सफर है न तो इसलिए गाइस अगर आप लोग मेरा चैनल पर नए हो तो अभी जाके सब्सक्राइब कर लेना है और साती शर्ट बेल आइकन को भी ओन कर लेना है इससे क्या होता है ना कि आने वाले न्यू लेटेस्ट वीडियो आप लोग के पास सबसे पहले पहुंचे ओके रिप दूम्ना फोग, आफिक सब्सक्राइब क्सा आप 55 बाइब मेरा के राद का लेव बेल आपके हम लोग पहुंच गए हैं उसरी फॉल की तरफ और यह देखिए आपको कुछ लाल करका दीख रहा है सुचे कि हम लोग पोहँच गए इसके अंदर जाएंगे गली के अंदर यह देखिए बस थोठी के अंदर हम लोग पहुचने वाले हैं या देखिए जो लाल करका दीख रहा है यह आपको बैनर टाइप का यही है यह देखिए गाइस नाम लिखा वार रहेगा उपर में यह देखिए मैं दिखाता हूँ आप लोग को अब इसके अंदर जाना है ठीक है पहुँच गे गाइस अब ज्यादा दुर नहीं है अब ज्यादा आप लोग को ज्यादा आप लोग को लंबा सफर करने के बाद फाइनली हम लोग पहुच गाए उसरी फॉल में यहां पे उतना जादा भीर नहीं था जितना हम सोचे थे क्योंकि हम लोग फर्स्ट जनवरी को घुमने नहीं गाए थे इसलिए अगर हम फर्स्ट जनवरी को घुमने जाते तो इधर बैटने लाएक जगह मिलता ही नहीं अभी खाली खाली सा लग रहा है थोड़ा अभी भी सब कोई आ रहा है घुमने के लिए फिर भी हम लोग गए थे आठ जनवरी को तो यह देखिए का इस कितना सुन्दर लग रहा है यह फॉल उसरी फॉल जगह का नाम है हर एक चीज हम इस वीडियो में दिखाने वाले हैं तो बिना स्किप किये विए इस ब्लॉग को देखते रहेगा एकदम एंट तक ठीक है आप लोगों को भी मज़ा आएगा यह देखिए गाइस इंजॉई करिए आप लोग भी इतना थंड़ा पानी थाना आप लोग को क्या ही बताए और थंड़े पानी में यह लोग नहाने चले गया और फोटो ले रहा है बताओ अगर मैं होता ना तो मैं पानी के अंदर कभी ने जाता क्योंकि भाई साहब थंड़ा में तो मेरा हालत खड़ाव हो जाता है और बाकी इस भ्यूग की बात करें ना बहुत ही अमेजिंग सा भ्यूग है और ऐसा लगएगा कि मान के चलो कि आप जन्नक पहुंच गये हो ठीक है वैसे जो पानी आ रहा है ना इसका आवाज आप लोग सुनिएगा गाईस ठीक है इसे क्या है ते है आराम कब टाइम निकल गिया कुछ पता नहीं इतना सुन्दर जगा है ना मन कत्ता है कि यहीं बे बैठे रहा हूँ और इस भीयो का मजल देते रहा हूँ पता हूँ गाइस है हम आपको दिखा रहे हैं यह उपर से नजारा आप लोग देशक्तों कितना सुन्दर जगा है और अगर आप लोग नहीं आए हो इस जगा पर तो एक बार जरूर विजिट करना बहुत ती अच्छा लगेगा आप लोगों को और यह देखिए सब कोई पिकनिक के लिए हाइवे हैं और मैं दिखा रहा हूँ आप लोगों यह देखिए अभी भी सब कोई आ रहा है पीछे जो है मेरे पापा है मेरे पापा भी साथ में व्लोग बना रहा है यह देखिए तो उसके बाद गाइज अभी हम लोग वहाँ से निकल गए अभी हम लोग यहाँ पे रुके हुए कुछ दिर उसके बाद जाने वाले हैं हम लोग खंडोली डैम पर देखते हैं वहाँ का नजारा कैसा है सारा चीज आज हम इस व्लोग में दिखाने वादे हैं तो इंजोई किजी आप लोग भी यह देखिए इतना भीर है अभी अब आप लोग तैयार हो जाओ दूसरा सफर की ओड जहां पे हम लोग जाने वाले हैं अब ही हम लोग यहां से निकल गए और आपको दिखाते हैं नजारा कार से और वही करीब आदा घंटा लगेगा पहुचने में खंडोली डैम क्योंकि उस रीफॉल से ज़्यादा दूर नहीं है खंडोली आप लोग भी हम लोग के साथ इंजॉय करो इस सफर में तो यह मेरी मम्मी है और इदर पहुचते पहुचते जाम लगिया कुछ दिर यहां भी रुकना परा और फाइनली हम लोग यहां से निकल गए और अभी हम लोग पहुच गए कंडोली डैम यह देख सकते हैं आप लोग नजारा कंडोली डैम का अझावर पहुचते पहुचते हैं पाल पर अभी हम लोग अझावर पहुचते हैं रहाँ प्सक्रेशन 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 सो गाइस फाइनली हम लोग डैम की अंदर पहुंच गए यहां पे भी बहुत है सो धीरे धीरे हम लोग यहां से जा रहे हैं देख सकतो हो अप लोग व्यू का नजारा खंडोली डैम अच्छा है यह भी अच्छा ही है यहां का लोकेशन आप लोग देख सकते हो भीर तो गाइस बहुत है यहां पर यह देखिए कितना मस्ट लग रहा है यह देखिए और धूब भी बहुत ज्यादा है यहां पर गर्मी बहुत ज्यादा दे रहा था यह देखे खंडोरी का यह पाहार है साई सकताव म Kashर खंडोरी का तų मकानी का अचित On a new adventure On a new adventure On a new adventure Let me go, it's my time Watch me build another life Find another space Explore the world and find my place Hope you find some peace of mind Hope the night was worth your time Threw my heart away, we won't see another day We both know the score, we've been here once before So many words unspoken, you took my heart, it's already broken You don't have to wait, I can take the pain I will surrender, let me go It's a new adventure On the new adventure You find me dancing on my own Nowhere to be, nowhere to go In the rhythm I don't think of you Don't call me up when you're feeling blue You find me dancing on my own Nowhere to be, nowhere to go In the rhythm I don't think of you Let me go, it's a new adventure It's a new adventure I will surrender On a new adventure I will surrender Let me go On a new adventure On a new adventure ऑ़्वर्वर्वाईठी एिखा ओपूजने पेषैStar वे किज़रतों के इना खैसों कत्कु कहा स की होईध। आप लोग को हम दिखा दिये हैं? तो उसके बाद आभी हम पहुनचे हैं और भी पार्क में यहां पर बहुत सारे जूले लगे वे हैं यहां पर आप लोगो को दिखते हैं हरा हड़ हर excess पार्क में कैसे किया है है तो अप्दो को चली दोस्तों देखाते हैं आप लोग को और इहर कुष्या कुछ फ़ॉटों भी ले लेंगे आप लोग दे सकतो हो यहां पे भीर बहुत ज्यादा है और धूप भी बहुत है अभी हम ठक गये हैं अभी बैठने लायक कहीं जगह खोज रहे हैं ताकि आराम से थोड़ा बैठ सके उसके बाद आप लोगों को दिखाएंगे पार्क में क्या गया है तो फिलाल अभी कि फाइनली एक जगह में गिया है यहीं पर बैठ जाते हैं कुस्टेर के लिए उसके बाद गाइस आप लोगों को दिखाएंगे इस पार्क का नजारा कैसा है ठीक है और अभी फिलाल आप लोग इंच्वाइ करो बैगराउंड म्यूसिक के साथ यह देखिए गाइस इतना अच्छे तरीके से इस पार्क को सजाया है डेकोरेशन किया है फूल लगा कर बहुत यह अच्छा लग रहा है दिखने में बाकि आप लोग इंजॉई करो बासिट्स कर लंड टो बासिए और आप मिझा कर दो इंच्ट मार्स उटाइस औरो है इंच्टार जावें जुब्क आफ उड़ भी दूब फ्राइस जबगां में तर जुब इंच्टे सुटेंवी आप टूल निए सुटें तर इंच्टेंटी स्टार श्ले हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ है कर दो कर दो कर दो अभी हम लोग आ गये हैं पार्क से निकल कर अभी हम लोग पहुंचे हैं खंडोली मार्केट में तो इधर आप लोग को दिखाएंगे खंडोली मार्केट में क्या किया चीज़े हैं सामान वगेरा तो आप लोग इंजोई करो आप लोग को सारा चीज़ एक्सपोर्ट करके दिखाएंगे तो चलिए दोस्तों यह देखिए खंडोली डैम का यह बोर्ड है यह देखिए बहुत भीरे गाइस बहुत ज्यादा यह देखिए तो आप लोग इतना सुंदर सुंदर सामान ही सब लगया है झाल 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 पल्क यहुर्द कोड़ू झाल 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 दक ट्रवनक गूमने के बाद हम लोग बहुत ज़्यादा ठक चुके हैं अब मन नहीं कराए कि ज़्यादा घुमें अब हम लोग डिसाइड किये कि घर चलते हैं सो बहुत ज़्यादा ठक चुके हैं फंक him घम्ऑ हम के यहां तक आप लोग हमारे साथ जूरे हैं इस सफर में तो इस लिए डिल से ठेंक यू सो मज और अगर आप लोग को पसंद आया है व्लॉग में तो प्लीश इस विडियो और जीत MTV को जितना हो प्रीज एक रिक्वेस्ट है अगर आपको ऐसे ही गेमिंग व्लॉगिंग देखना पसंग है तो मैं आप लोग के लिए लेकर के ला दूंगा ओके कुछ नया नया कॉंटेंट तो बने रहेगा दोस्तों हमारे चैनल पर ऐसी सपोर्ट बनाए रखें और मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट धमा के दर वेडियोस के साथ आज के लिए बस इतना ही हुआ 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 है